घूमना फिरना हम सभी को बहुत पसंद आता है, तो इस बार की छुट्टियों में हमने भी प्रोग्राम बनाया Manali जाने का। तो हम लोग गए हैं Manali यहाँ घूमने के लिए। तीन से चार दिन का टूर था, काफ़ी अच्छा रहा। कुछ अच्छी बातें हैं यहाँ की, कुछ बुरी बातें भी हैं Manali की। तो चलिए आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ और अपनी जर्नी भी और हमारा घूमने का सफ़र जो भी जैसा भी रहा वो सब मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। I hope आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर देखिएगा और जो भी चीज़ें पसंद आई हैं या जो चीज़ें पसंद नहीं आई हैं वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा। तो सबसे पहले निकल गए हैं हम रात को। पैकिंग वाला जो vlog है वो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है, तो काफ़ी हेल्पफुल होगा वो भी वीडियो आप देख सकते हैं कि किस तरह से हमें ट्रैवलिंग में अपनी पैकिंग करनी चाहिए। रात के दस या ग्यारह बजे का टाइम है और हम लोग यहाँ पे रुके हैं सुखदेव रेस्टोरेंट में, क्योंकि हम लोग ना डिनर करके नहीं आए थे घर से। तो हम लोगों ने यहाँ पर सिंपली डोसा खाया, क्योंकि ट्रैवल में ज़्यादा जो हाई मतलब ज़्यादा हैवी ना खाना नहीं खाना चाहिए, क्योंकि हमें उसमें बैठना होता है बस और कुछ नहीं करना होता है और रात का भी टाइम है तो ज़्यादा हैवी हमने नहीं लिया।
कितने बज रहे हैं टाइम तो देखो।
तो यहाँ बता दो बज रहे हैं, दो बज के छः मिनट, दो बज के छः मिनट हो गए। लवली वैष्णो ढाबा पे आए हैं हम लोग और ये है व्यू। मीहू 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 सुनो, रात के दो बज रहे हैं, आपको क्या खाना है? चाउमीन।
उसके प्रोटीन्स वगैरह देखो, वो कैलोरीज वगैरह देखो, जीरो के अलावा और कुछ दिखेगा ही नहीं।
वाटर है ये।
ये पीछे कोई है।
अगर आप बच्चों के साथ जा रहे हो ना तो आपको वॉशरूम के लिए तो बार-बार रुकना ही पड़ता है, क्योंकि हम लोग कई चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं लेकिन बच्चे नहीं करते हैं। तो जी पूरी रात जो है हमारी ट्रैवलिंग में निकल गई है और अभी हुआ है ये मॉर्निंग का टाइम, पाँच से छः बजे का टाइम है और हम लोग एंटर कर गए हैं हिमाचल प्रदेश में, क्योंकि हम जा रहे हैं दिल्ली से Manali. तो यहाँ पर बहुत अच्छे टनल बने हुए हैं, काफ़ी अच्छे, जो कि पाँच या छः टनल हैं जो कि काफ़ी जो रास्ता है कवर कर देते हैं हमारा हाईवे के साथ। तो रात के नौ बजे से लेकर हमारा सफ़र ख़त्म हुआ है यहाँ पर मॉर्निंग के साढ़े दस बजे हम लोग आ गए हैं होटल में। और यहाँ पर देखिए बच्चे आते ही ना टीवी स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि वही है ना, बच्चे टीवी से दूर रह ही नहीं सकते हैं। तो ये है होटल का रूम, काफ़ी अच्छा है और बुकिंग हमारी पहले से ही हो चुकी है। हम लोगों की जो कैब थी वो होटल और जहाँ पे आसपास का एरिया जो घुमाना है ना वो सब यहाँ पर हमारा पैकेज था। और पैकेज में हमें मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट और रात में डिनर भी होटल में ही था। जो हमारा लंच होता वो बाहर होता, तो होता ही है ना कि हम लोग घूमने गए हैं बाहर तो लंच बाहर ही होना ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ से बालकनी से देखिए व्यू काफ़ी अच्छा आया हुआ है, काफ़ी सुंदर व्यू था यहाँ पर। तो पूरा का जो थकान है ना शाम को आने के बाद वो काफ़ी हल्की हो जाती थी। तो यहाँ का वॉशरूम भी काफ़ी पसंद आया सभी को और स्पेशली हम लोगों ने ना यहाँ पर पूल वाला होटल बुक कराया था क्योंकि बच्चों को काफ़ी मन था कि पूल वाला होटल में जाएँ मतलब जो पूल है ना वो यूज़ करें। तो बस यहाँ पर आते ही हम लोगों ने ब्रश किया अच्छे से और फिर उसके बाद बच्चों ने नहाने से मना कर दिया। उन्होंने बोला कि नहीं, पहले पूल में एंजॉय करेंगे, फिर उसके बाद नहाएँगे। तो बस हम चल दिए हैं पूल की तरफ और क्योंकि हमारा ये जो रूम था सेकंड फ्लोर में था और पूल ग्राउंड फ्लोर में है तो चल दिए हम वहाँ पर। काफ़ी अच्छा होटल था, अच्छी फैसिलिटी थी, जो भी हम लोग चीज़ मंगा रहे थे आराम से आ जा रही थी। और ये जो हमारा होटल है ना वो Manali में था। हिडिम्बा आपने टेंपल वहाँ पे देखा होगा, फेमस है, लोग घूमने के लिए आते हैं, तो उसी के पास में ये होटल था। तो जी बस चल दिए हैं अब यहाँ पर पूल में और देख सकते हैं आप यहाँ पर ना जो बता रही हूँ मैं, ब्रेकफास्ट यहीं पे था और डिनर भी यहीं पे होता था। तो राइट साइड में जो एरिया था वहाँ पर उन्होंने वहाँ पर काफ़ी अच्छा जो खाने का इंतज़ाम है ना वो उधर कर रखा था। वहाँ से आप अपने आप जैसे सेल्फ सर्विस होती है ना खाने की, वैसे कर सकते थे। तो अभी फ़िलहाल जो आज का नाश्ता था वो तो हमें बाहर करना पड़ा क्योंकि हम लोग यहाँ पहुँचे थे साढ़े दस या ग्यारह बजे के आसपास। तो वो जो चीज़ था ना वो हमारे पैकेज में नहीं था, वो हमें पे करना पड़ा था, बट हमने होटल में ही मंगा लिया था। तो यहाँ पर देखिए हनी के पापा को बहुत अच्छी स्विमिंग आती है <laughs> तो वही कर रहे थे। हमें तो किसी को भी नहीं आती है, ना बच्चों को आती है ना मुझे आती है। तो इनफैक्ट मैं तो पूल में गई भी नहीं, मैं साइड में ही बैठी हुई थी बस। तो यहाँ पर देखिए ये लिफ्ट का ऊपर का ग्लास लगे हुए हैं, मिरर लगे हुए हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा था मुझे, तो मैंने कहा चलो इसे कैप्चर कर लेना चाहिए। तो बस जी नहा धो लिया है हमने और निकल गए हैं हम। ब्रेकफास्ट भी हमने कर लिया था। तो वही होता है ना, देखिए घूमने आए हैं हम यहाँ पर, तो सबसे पहली जो प्रायोरिटी है वो घूमने की ही है। तो बहुत ज़्यादा दूर नहीं गए हैं, अभी हमने सोचा था हम आसपास के एरिया में ही जाएंगे। तो जहाँ हमारा होटल था वहाँ से मुश्किल से आधे किलोमीटर भी नहीं था, बिल्कुल बगल में ही होगा, ज़्यादा दूर नहीं था। वहाँ पे इस तरीके का ना ये गेम सेंटर था पूरा का पूरा, तो काफ़ी सारे गेम थे यहाँ पर, बच्चों ने खेले और काफ़ी इंजॉय किया। तो होटल के बिल्कुल पास था ना, तो यहाँ पर हम कभी भी जैसे टाइम लग रहा था ना तो निकल के आ जा रहे थे, बच्चे काफ़ी इंजॉय कर रहे थे। तो अब की बार मेरे बेटे हनी ने काफ़ी इंजॉय किया और जितनी भी चीज़ें थी यहाँ पर सारी की सारी उसने इंजॉय की। तो यहाँ पर ये ज़िप लाइन है, इसमें पहले हनी डर रहा था, लेकिन फिर हमने कहा बेटा अभी नहीं करोगे फिर कैसे करोगे, मतलब होता ही है ना कभी ना कभी तो किसी चीज़ों की स्टार्टिंग करनी चाहिए, तो चलो आज ही आप स्टार्टिंग कर लो। तो यहाँ पर ज़िप लाइन किया हनी ने। लेकिन एक बात यह है कि काफ़ी चीज़ें हैं यहाँ पर Manali में, लेकिन सब चीज़ें ना बहुत ज़्यादा कॉस्टली हैं, बहुत ज़्यादा कॉस्टली। आप चाहे कोई गेम ले लें, चाहे आप यहाँ पर खाने पीने की चीज़ें ले लें, सब बहुत ज़्यादा कॉस्टली हैं। और पहाड़ों के इलाकों में आप अभी अधिकतर देखोगे ना, जैसे शिमला या Manali, इन जगहों पे ना मैगी बहुत ज़्यादा मतलब ट्रेंड पे होती है, हर लोग जो है ना मोस्टली लोग मैगी खाना ही पसंद करते हैं और हर जगह यहाँ पे मैगी मिलती भी है। और मैगी के जो रेट है ना, सही में दस रुपये की वाली मैगी जो आपके यहाँ पर मिलती है वो Manali में मिलती है एक सौ बीस रुपये की मिक्स, अगर आप उसमें वेज डलवाते हो तो। अगर आप वेज नहीं डलवाते हो, प्लेन मैगी अगर मांगोगे ना आप, तो यहाँ पर वो नाइन्टी रुपये की मिलेगी। तो यहाँ पे ये भैया ना बहुत अच्छा प्ले कर रहे थे, तो मैं काफ़ी देर तक यहाँ पे खड़ी भी हुई थी, मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था ये सुनना। तो यहाँ पर अभी हम आए हुए हैं हिडिम्बा टेंपल, ये बिल्कुल हमारे जस्ट होटल के बिल्कुल सामने था। तो यहाँ पे हम लोग ना लास्ट टाइम आए थे जब हमारी शादी हुई थी, तो शादी के बाद जैसे घूमने के लिए आते हैं ना, तो हम लोग शिमला और Manali आए थे। टू थाउजेंड टेन में हमारी शादी हुई थी तब आए थे, और उसके बाद हम यहाँ पर आए हैं टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में। तो तेरह साल में आए हैं हम लोग यहाँ पर दो बच्चों को लेके। <laughs> तो यहाँ पर इस तरीके से देखिए कितना रश है, और पूरा टेंपल हमने घूम लिया, बच्चों को घुमा लिया, और उसके बाद होटल से हम निकले, डाउन आए यहाँ पर। फिर ये है यहाँ पर मॉल रोड, तो ये देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छी मार्केट है इस तरीके से, और काफ़ी रश है आप देख सकते हैं, क्योंकि छुट्टियों का टाइम है ना, तो बहुत लोग आए हैं यहाँ पर घूमने के लिए। और एक चीज़ और कहना चाहूँगी, बहुत महँगी मार्केट है और बार्गेनिंग भी नहीं है, बिल्कुल भी डाउन नहीं करते हैं प्राइस। और सेम चीज़ वैसे आप दिल्ली में भी ले सकते हैं जो यहाँ पर मिल रही है, तो इसीलिए हमने कुछ ज़्यादा यहाँ पर शॉपिंग नहीं की क्योंकि बहुत ज़्यादा रेट आई हैं। इससे सस्ती चीज़ें हमें दिल्ली में ना बहुत अच्छी मिल जाएंगी, यहाँ से भी अच्छी। तो गरीब लोगों के लिए मुझे लगता है यहाँ बिल्कुल भी जगह नहीं है, Manali बहुत ज़्यादा महंगी जगह है। तो इवनिंग में हम आ गए हैं वापस अपने रूम में, और व्यू देख सकते हैं यहाँ पर आप, सीधे पूरा स्नो वाला जो पर्वत है ना वो पीछे से नज़र आ रहा है, कितना सुंदर लग रहा है ना। तो बहुत प्यारा व्यू था यहाँ पर बालकनी का। तो यहाँ पर हमने कुछ रील्स भी बनाई, कुछ फोटोग्राफ भी ली, और काफ़ी सुंदर है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है यहाँ का व्यू। और महंगाई के ऊपर मैं ये चीज़ कहना चाहूँगी, एक तो Manali जो मैंने बताया काफ़ी महंगा है, खाने पीने के मामले में भी, कपड़ों की शॉपिंग के लिए भी, मतलब कोई भी चीज़ लगा लो उस चीज़ में। और होटल भी यहाँ महंगे ही हैं, तो सब चीज़ महंगी ही है यहाँ पर।
तो हो गई है नेक्स्ट मॉर्निंग और हम लोग आज निकले हैं rotang पास के लिए। तो इस तरह के जो कॉस्ट्यूम होते हैं ना वो दिए जाते हैं, दिए क्या जाते हैं, हम लोगों को रेंट पे लेने पड़ते हैं। और यहाँ पर आ, हर एक गाड़ी नहीं जाती है, यहाँ पर कुछ पर्टिकुलर गाड़ियाँ हैं यहाँ पर जो जाती हैं, नहीं तो कुछ पास बनवा के यहाँ rotang पास में जाया जाता है, क्योंकि ये थोड़ा सा ना अलग हो जाता है और यहाँ के लिए आपको अलग से पैसे पे करने पड़ते हैं। तो हमने यहाँ पर छः हज़ार रुपये में ये गाड़ी की है और rotang पास में आप मतलब जितना घंटा आप रहना चाहते हो वहाँ एंजॉय करना चाहते हो उस चीज़ का। और साथ में अगर आप चाहते हो कि जैसे स्कीइंग वगैरह या कोई ट्रेन ट्रेनर वगैरह आप चाहिए तो उसका भी आपको अलग से पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमने तो ऐसा कुछ नहीं किया है, हम लोग बस स्नो में खेलने के लिए जा रहे हैं। तो हमने ये कॉस्ट्यूम लिए हुए हैं चारों के, और बूट होते हैं इसमें, और ग्लव्स वो देते हैं, एक मोटी सॉक्स देते हैं। मोटी सॉक्स और ग्लव्स जो है ना वो तो सेल करते हैं, और जो ये ड्रेस है वो रेंट पर होता है, ये हमें वापस करना होता है। तो इस तरीके से देख सकते हैं आप कितनी पब्लिक है इस जगह पर। और जिनको अस्थमा की प्रॉब्लम है या जिनको सांस की कोई प्रॉब्लम होती है ना, तो उनको मैं सजेशन करूँगी कि इस एरिया में आप ना आएँ, क्योंकि यहाँ पर जो ऑक्सीजन लेवल है ना बहुत कम है, ज़ीरो है यहाँ पर ऑक्सीजन। और यहाँ पर आप लॉन्ग टाइम तक रह भी नहीं सकते हो, इतनी ज़्यादा यहाँ पर ऑक्सीजन की दिक्कत है। तो जितना आप खड़े रहोगे, दौड़ोगे, भागोगे ना, आपको उतनी ज़्यादा दिक्कत होगी। अगर आप बैठते हो किसी जगह पर तो आपको थोड़ा सा सही लगेगा। तो ये जो चीज़ फ़ील की है ना हमने इस बार की है, लेकिन जब हम पहले आए हुए हैं हमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं हुई। हम लोग तीन साढ़े तीन घंटा यहाँ पर रहे थे, लेकिन तब कोई दिक्कत नहीं हुई। लेकिन अब की बार थोड़ा सा हमें फ़ील हो रहा था, यहाँ पर ऑक्सीजन का लेवल था ना बहुत डाउन था। कुल मिलाकर हम वहाँ पे आधा या पौना घंटा रहे और फिर हम आ गए वापस नीचे। तो अभी हम आए हैं यहाँ पर shilan वैली में। तो यहाँ पर इस तरीके से काफ़ी गेम थे, लेकिन जो हमें अट्रैक्ट किया यहाँ पर पैराग्लाइडिंग था, जो कि हमने हनी को कराई। <laughs> तो यहाँ मैं मैं जिस चीज़ बता रही हूँ ना आपको, बहुत कॉस्टली है। यहाँ पर जो ये देखिए, यहाँ पर ये हनी कर रहा है अभी यहाँ पर पैरा पैराग्लाइडिंग। और ये पता है इतना आप देख सकते हैं, इतना बस डिस्टेंस है। और यहाँ कहीं ना हज़ार रुपये है इसकी फ़ीस, हज़ार रुपये वो देख सकते हैं वहाँ पे लैंड करेगा। ये कर चुका है यहाँ पर इस तरीके से, ये देखिए। और ज़बरदस्ती यहाँ पर फ़ोटो खींचे जाते हैं और फिर ज़बरदस्ती पीछे पड़ा जाता है कि नहीं आप लो, आप लो। और केवल आपको पता है सॉफ्ट मिलेगा, सॉफ्ट कॉपी आपके फ़ोन में डालेंगे वो नाइन्टी रुपीज़ की, वो भी बस आपको हार्ड कॉपी नहीं देंगे, सॉफ्ट कॉपी देंगे नाइन्टी रुपीज़ की। तो उस समय हम shilan वैली से खेल के, कूद के, जो भी कुछ करके आ गए हैं वापस। अभी जो मैंने आपको स्नान वाला दिखाया था ना, वो वशिष्ठ मन, हाँ वशिष्ठ मन, सॉरी मैं भूल रही हूँ, वो मंदिर है और रावण जी के जो पिता थे ना उनका मंदिर है वहाँ पर। और उसके बाद हम लोग वापस आ गए थे। होटल के आसपास का एरिया हमने घूमा, जहाँ पे हमने मीहू का थोड़ा सा उसको ट्रेडिशनल ड्रेस पहनाया था, जो कि मैंने बताया ना हिडिम्बा टेंपल और होटल हमारा आसपास था। तो ये है हमारा होटल और सामने है हिडिम्बा टेंपल। तो काफ़ी प्यारी लग रही थी मीहू उस ड्रेस में, तो हमने काफ़ी पिक्चर क्लिक किए और काफ़ी रील्स भी बनाए। तो शाम हो गई है और हम आ गए हैं वापस रूम में। और आज का दिन ना बहुत थकान वाला था, क्योंकि सबसे पहले हम सुबह जल्दी उठे थे। rotang पास जब भी जाना होता है ना तो सुबह जल्दी उठना पड़ता है पाँच छः बजे के आसपास, क्योंकि वहाँ पे फिर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक मिलता है, आप फंसे रह जाओगे कम से कम तीन से चार घंटे तक। तो वही है, हम लोग थक गए थे और आ गए हम लोग रूम में। और <laughs> ये है नाइट का टाइम, मतलब साढ़े सात आठ बज चुके हैं। कुछ मेडिसिन है मेरी जो मैं होम्योपैथिक लेती हूँ, वो मैंने ली है। और यहाँ पर हो गई है वापस हमारी पैकिंग स्टार्ट, क्योंकि सामान समेटना है हमें, कल मॉर्निंग में निकलना है। तो दिन कैसे निकल जाते हैं पता ही नहीं चलता, क्योंकि हम लोग सोचते हैं ना कि हम लोग घूमने जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, थोड़ा रेस्ट करेंगे, रिलैक्स करेंगे। लेकिन सच बात बताऊं, जब कभी हम घूमने जाते हैं ना कहीं, तो ज़रा भी रिलैक्स नहीं मिलता।
गए तैयार वापस अपने घर जाने के लिए और अभी नौ बज रहे हैं मेरे ख्याल से और ट्यूसडे का दिन है, अठारह तारीख, नहीं मंडे आज, सॉरी मंडे आज, यहाँ के ना डे भी नहीं पता चल रहे क्या है, तो मंडे आज और शायद अठारह तारीख है।
एक तो सुबह जल्दी उठना पड़ता है।
तो हो गई पैकिंग, चले उन्नीस है, हाँ
नहीं नहीं आज अठारह नहीं है, आज है उन्नीस है। आज अठारह है।
तो हमें कुछ नहीं पता चल रहा क्या डे है क्या हुआ है। तो पैकिंग हो गई है, हमने सारा सामान समेट लिया और अब निकलते हैं दिल्ली के लिए। और बीच में देखेंगे कुछ जगह अगर मिली घूमने के लायक तो फिर घूमेंगे। चल
हम लोग सोचते हैं ना घूमने ही जा रहे हैं, आराम करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। मैं सच बात बताऊं, घूमने मज़ा तो बहुत आता है, लेकिन थकान इतनी ज़्यादा हो जाती है ना, क्योंकि हम लोगों को सुबह जल्दी उठना पड़ता है घूमने के लिए। लेकिन अगर हम घर पे होते हैं ना तो आराम से रिलैक्स होके उठते हैं। मतलब मैं तो मोस्टली टाइम से उठ जाती हूँ, लेकिन जैसे बच्चे हो गए, हस्बैंड जी हो गए ना, छुट्टी दिन आराम से उठते हैं। लेकिन आप कहीं अगर घूमने जा रहे हो ना तो आपको मॉर्निंग में जल्दी उठना पड़ेगा। घूमते घूमते थक जाओगे, फिर रूम में आके ना ऐसी नींद आती है कि पता ही नहीं चलता कि हम कहाँ पर हैं। तो बस यहाँ पर हमारी पूरी पैकिंग हो गई है, यहाँ से कर रहे हैं हम यहाँ चेकआउट। और अभी बज रहे हैं सुबह के सवा नौ। हम लोगों ने नाश्ता होटल में ही किया था। और यहाँ पर जो भी पहाड़ है, वादियाँ हैं, इनको मैं कह रही हूँ टाटा बाय बाय, देखते हैं फिर कब मिलते हैं। तो यहाँ हम बीच में रुके थे, यहाँ पे एक माता रानी का मंदिर है, सामने है व्यास रिवर। तो यहाँ का मैंने थोड़ा सा वीडियो बनाया है और साथ में मंदिर के दर्शन किए हैं। मंदिर बहुत सुंदर है, तीन से चार मंजिल का ये मंदिर है और बहुत सुंदर है। मतलब अभी थोड़ा सा इसमें काम चल रहा है, काफ़ी इसमें जिस तरीके से गुफाएं होती हैं वो बनाई गई हैं। देखिए इस तरीके से थोड़ा मैंने वीडियो बनाने की कोशिश की है। हाँ, जहाँ दर्शन किए हैं वहाँ पे मैंने वीडियो नहीं बनाई है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि कहीं अगर हम दर्शन करने गए हैं तो अगर हम लोग वीडियो बनाते हैं तो सारा ध्यान वीडियो पे ही चला जाता है। तो जब हम दर्शन कर रहे हैं ना तो पूरा ध्यान और पूरा जो मन है ना हमारा उस समय दर्शन में होना चाहिए और जिस भगवान के हम दर्शन कर रहे हैं वहाँ पर ही लगा होना चाहिए। तो अभी मैंने दिखाया वो माता रानी का मंदिर था। कुछ हम प्रसाद लेके गए थे, वहाँ पर उन्होंने कुछ मंत्र पढ़े थे और हम लोगों से थोड़ा पूजा करवाई थी, तो काफ़ी अच्छा रहा। इस तरीके से देख सकते हैं गुफा बनी हुई है और उसके बाद तीन से चार फ्लोर थे ऊपर। तो शिव जी का बहुत मुझे जो सबसे प्यारा लगा ना, वैसे तो सभी माता रानी का पूरा ऊपर मंदिर है, लेकिन जो मुझे सबसे अच्छा लगा वो शिव जी का था। और मतलब मैं इतनी मंत्रमुग्ध हो गई थी वहाँ पर, मैंने वीडियो बनाने की भी मुझे नहीं लगी, क्योंकि बहुत प्यारी गुफा बनी हुई थी शिव जी की। कम से कम पाँच से छः वहाँ पे शिवलिंग रखे हुए थे, बहुत प्यारी वहाँ पर शिव जी की मूर्ति थी। तो मेरा मन नहीं माना, मैंने ना वहाँ पर फिर जल भी चढ़ाया शिवलिंग में, क्योंकि मैं शिव जी को काफ़ी मानती हूँ। तो मुझे ऐसा लगा कि बहुत अच्छा मौका है कि मैं यहाँ इतनी अच्छी जगह पर आकर जल चढ़ा रही हूँ। तो वीडियो तो मैंने नहीं बनाई, क्योंकि होता ही है ना, मेरा मन नहीं मानता है। अगर मैं दर्शन करती हूँ तो मुझे ये चीज़ें करना अच्छा नहीं लगता है, फिर मेरा सारा ध्यान उसी में ही होता है। तो फ़ोन को रखा मैंने बैग में और बहुत अच्छे से मैंने वहाँ पर शिव जी की पूजा करी। और साथ में शनिदेव का भी मंदिर है यहाँ पर, वहाँ पे भी हमने सरसों का तेल चढ़ाया और पूरे दर्शन करने के बाद इस तरीके से ले लिया हमने प्रसाद। और साथ साथ में ना इस तरीके का ओम का टीका लगा हुआ था, तो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था। मैंने तो काफ़ी टाइम तक उसे साफ़ ही नहीं किया <laughs> क्योंकि मुझे बहुत पसंद आता है ये सब। तो बस कर लिया दर्शन और प्रसाद भी ले लिया है। बहुत अच्छा रहा हमारा Manali का टूर, मुझे बहुत अच्छा लगा। बच्चों ने भी खूब इंजॉय किया और सबसे बड़ी बात मंदिर के भी दर्शन हो गए, मेरे भोलेनाथ के दर्शन हो गए हैं। वहाँ पे मैं जल चढ़ा के आई, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो ये हमारा छोटा सा प्यारा सा ट्रिप है। कैसा लगा आपको प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच, अगर आपने यहाँ तक देखी है तो इसका मतलब वॉच भी की है आपने, तो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को ज्वाइन करना मत भूलिएगा। और चल दिए हैं हम वापस दिल्ली की तरफ और हम लोग पहुँचे थे रात को एक बजे अपने घर। तो चलिए फिर वीडियो का भी एंड करती हूँ। Take care, bye.